तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए रेडॉक्स अभिक्रिया लाई हूँ कि रेडॉक्स अभिक्रिया क्या है और रेडॉक्स अभिक्रिया कितने प्रकार की होती है और रेडॉक्स अभिक्रिया के कितने नाम होते हैं। तो आइए इस प्रश्न अच्छे से हम समझते हैं। तो कॉपी में समझेंगे रेडॉक्स अभिक्रिया।
तो देखिए अब हम पढ़ेंगे रेडॉक्स अभिक्रिया। तो रेडॉक्स अभिक्रिया पढ़ने के पहले हम पढ़ लेते हैं यहाँ पर उपचयन अभिक्रिया किसे कहते हैं और अपचयन अभिक्रिया। तो दोनों को समझते हैं, दोनों का कॉन्सेप्ट जानते हैं क्या है। तो बहुत ही बारीकी से आपको यहाँ पर मैं दोनों को समझाऊंगी, उपचयन को और अपचयन में। देखिए दो बातों का आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि जो उपचयन अभिक्रिया है इसमें जो ऑक्सीजन है, क्या है हमारी ऑक्सीजन का योग होगा और हाइड्रोजन है इसका ह्रास होगा। तो रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन का योग और हाइड्रोजन का ह्रास होता है, उसे उपचयन कहते हैं। और इसका उल्टा है, इसमें कुछ भी नहीं है, इसका उल्टा है, इसमें हाइड्रोजन का तो योग होगा, अल्टी पल्टी करना है बस केवल, और ऑक्सीजन का ह्रास होगा, उसे उपचयन कहते हैं। देखिए सॉरी अपचयन कहते हैं। उपचयन किसे कहते हैं कि जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन का योग तथा हाइड्रोजन का ह्रास होता है उसे उपचयन कहते हैं। और अपचयन कि जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में हाइड्रोजन का योग और ऑक्सीजन का ह्रास होता है उसे अपचयन अभिक्रिया कहते हैं। तो आइए अब आपको परिभाषा यहाँ से लिख लेना है कि जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन का योग तथा हाइड्रोजन का ह्रास होता है उसे उपचयन कहा जाता है। किस तरह से देखिए, कार्बन प्लस ऑक्सीजन, इन दोनों का क्या हो रहा है यहाँ पर योग है, इन दोनों क्या होगी यहाँ पर जुड़ गई। और यहाँ पर भी देखिए 2Mg plus O2 दोनों जुड़ी, देखिए यहाँ पे MgO, तो इस तरह से हाइड्रोजन सॉरी ऑक्सीजन का इसमें योग होता है। और अपचयन में आप लिखिएगा कि जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में हाइड्रोजन का योग तथा ऑक्सीजन का ह्रास होता है उसे अपचयन कहा जाता है। देखिए उदाहरण में आप लिखिएगा CuO plus H2। तो देखिए यहाँ पर Cu अलग हो चुका है, क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन का योग होगा, यानी इससे जुड़ेगा कोई ना कोई तत्व, इस तत्व से जरूर जुड़ेगा। तो यहाँ ऑक्सीजन से जुड़ गया कौन? हाइड्रोजन। इसी तरह यहाँ पर भी देख लीजिए ZnO plus C, तो यहाँ पर ऑक्सीजन का ह्रास हो गया क्योंकि यहाँ से Zn के पास से ये किसके पास आ गई? कार्बन के पास, तो इसका ह्रास हो गया, Zn plus CO बना। तो ये थी हमारी अपचयन और उपचयन। अब हम पढ़ते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया। बहुत ही अच्छे से अब आपको समझ में आ जाएगी रेडॉक्स अभिक्रिया। तो देखिए रेडॉक्स अभिक्रिया की वे अभिक्रियाएं जिनमें एक अभिकारक का उपचयन होता है तथा दूसरे का अपचयन होता है। देखिए अपचयन में क्या था? ऑक्सीजन का योग होता है और अपचयन में ऑक्सीजन का ह्रास। तो एक अभिकारक में तो अपचयन होगा यानी कि ऑक्सीजन का ह्रास होगा और दूसरे जुड़ेगा योग होगा, और दूसरे अभिकारक में ऑक्सीजन का ह्रास होगा, तो उसे ही हम रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। ये इसे उपापचयन अभिक्रिया भी कहते हैं। रेडॉक्स अभिक्रिया की परिभाषा बहुत ही सिंपल है कि वे अभिक्रियाएं जिनमें एक अभिकारक का उपचयन होता है तथा दूसरे का अपचयन होता है उसे रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। इसका दूसरा नाम आप याद रखिएगा उपापचयन अभिक्रिया। और आप यहाँ पर उदाहरण में लिखिएगा CuO plus H2, क्रिया हुई Cu plus H2। देखिए यहाँ पर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का क्या हुआ है? योग हुआ है। और दूसरे उदाहरण में आप देखिए जो हमारा ऑक्सीजन है इसका ह्रास हुआ है। क्यों हुआ? क्योंकि ये जिंक से दूर हो गया कार्बन के पास, तो इसका ऑक्सीजन का इसमें ह्रास हुआ। तो ये थी हमारी रेडॉक्स अभिक्रिया। यहाँ से आप अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसका उदाहरण। इसके बाद हमारी है ये उपचयन या इसे ऑक्सीकरण भी कहते हैं, इसके उदाहरण और अपचयन की परिभाषा और उसके उदाहरण। तो आप तीनों को अच्छे से कंप्लीट करिएगा और अपनी नोटबुक में अच्छे से नोट भी कर लीजिएगा।